आधी छोड़ पूरी को धावे, पूरी मिले ना आधी पावे। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है और हम चर्चा कर रहे हैं Rich dad Poor dad की। मुश्किल के दौर में, गरीबी के दौर में अपने आप को कैसे संभाला जाए, अपने आप को गरीबी से कैसे उबारा जाए, इस बात को समझाने के लिए रॉबर्ट टी कियोसाकी बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल देते हैं। वो कहते हैं कि एक दिन कर्ज लेने के लिए, क्योंकि उनकी माली हालत ख़राब हो गई थी, तो उन्होंने अपने नए गोल्फ क्लब, आर्ट कलेक्शन, किताबें, वीडियो, टेलीविज़न, उनके महंगे कपड़े, घड़ियाँ, जूते और बहुत सारी ऐसी चीज़ें लोन वाली पेपर में जो संपत्ति वाला कॉलम होता है उसमें लिख दिया, एसेट्स में लिख दिया और भेज दिया। उन्हें लगा कि मेरे पास इतनी चीज़ें हैं तो लोन अप्रूव हो जाएगा, पर उनका लोन का जो पेपर था, एप्लीकेशन पेपर, वो रिजेक्ट कर दिया गया। क्यों? क्योंकि उनका बहुत सारा इन्वेस्टमेंट फिजूल था। लोन कमेटी को वो बात बिल्कुल समझ नहीं आई। वो ये जानना चाहते थे कि उनके पास एक नॉर्मल सी नौकरी क्यों नहीं है जिसमें वेतन मिलता है। उन्होंने उनके महंगे कपड़े और महंगे जो खेल का सामान था वो उनके बारे में कोई सवाल नहीं किया। ज़िंदगी में कई बार ऐसी कठिनाइयाँ आती हैं जब आप स्टैंडर्ड प्रोफाइल में फिट नहीं हो पाते। वो कहते हैं कि उन्हें बड़ा ही अचंभा होता है जब वो किसी को ये कहते हुए सुनते हैं कि उनकी नेटवर्थ करोड़ों रुपए है, लाखों रुपए है, क्योंकि नेटवर्थ की सटीक ना होने का एक खास कारण है वो ये कि जिस पल आप अपनी संपत्तियों को, एसेट्स को बेचना शुरू करते हैं, उनका प्राइस, उनका रेट, उनका दाम बहुत कम हो चुका होता है। ऊपर से उन पर आपको टैक्स चुकाना पड़ता है और इतनी सारी चीज़ें आपको पैसे दे संकट में डाल देती हैं, गरीबी में फंसा देती हैं। पैसा इकट्ठा करने के लिए वो अपनी प्रॉपर्टीज़ बेचते हैं, एसेट्स बेचते हैं। पहले तो वो अपनी प्रॉपर्टीज़ बेचते हैं जो कि सच कहें तो बहुत ही कम बिकती है, और अगर बिकती भी है तो उस पर टैक्स होता है। तो इस तरह से एक बार फिर से सरकार अपने फ़ायदे में हिस्सा ले लेती है, बैंक अपना हिस्सा ले लेता है और जो काम कर रहा होता है वो कर्ज में डूब जाता है। तो सीख यही है कि इन सारी चीज़ों में फंसने के बजाय अपने काम से काम रखिए, जो कर रहे हैं वो करते चलिए, कुछ भी छोड़िए नहीं। हाँ, थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करके, थोड़ी समझदारी से, फाइनेंशियल लिटरेसी से पैसों को यूज करने का, पैसे को इन्वेस्ट करने का हुनर सीखिए। थोड़ा थोड़ा करके एसेट्स बनाते जाइए, पर हाँ, ऐसी चीज़ों को खरीदने से बचिए जिनकी कीमत एक बार घर लाने पर कम हो जाती है, क्योंकि ये चीज़ें कभी भी एसेट्स नहीं हो सकती।
गरीबी से बचने का एक दूसरा तरीका यह है कि अपने खर्च कम कर लें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को और घटा लें और मेहनत ज़्यादा करना शुरू कर दें, जिससे इनकम ज़्यादा हो। आप बहुत सारे लोगों को इस बात से कंफ्यूज हो सकते हैं कि सही जगह निवेश करने का क्या मतलब है, सही इन्वेस्टमेंट क्या है। रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि ऐसा काम करें जिसमें आपकी मौजूदगी की ज़रूरत ना हो। स्टॉक बॉन्ड खरीदें, म्यूचुअल फंड खरीदें, आमदनी देने वाले रियल एस्टेट में खर्च करें, अपने आप को ग्रूम करने में पैसे खर्च करें, अपने एजुकेशन में जैसे कि म्यूज़िक, लिखना, पेटेंट, स्पोर्ट्स और ऐसी हर चीज़ जो कीमती है जिसे खरीदने के बाद आपको पैसे मिलते हैं, ना कि उसमें पैसे लगाने पड़ते हैं। हर उस चीज़ में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। सबसे ज़रूरी बात, आप जहाँ भी इन्वेस्ट करते हैं हमेशा ध्यान रखें कि उस इन्वेस्टमेंट से आपको प्यार हो। जैसा कि रॉबर्ट टी कियोसाकी को इमारतों से और ज़मीन से प्यार था, तो उन्होंने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट में किया। तो इसी के साथ समरी यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।